Hello students, welcome to my NB classes. आज मैं आपको अपने इस वीडियो में हिंदी का पार्ट सिक्स, जिसका नाम है आखिरी पत्ता, इसका मैं आज आपको मैं प्रश्न उत्तर और साथ में ही इस पाठ का व्याकरण बोध भी बताऊंगी। इस पाठ का उद्देश्य यह है कि सकारात्मक रहकर जीवन जीने का संदेश देना, यही इस पाठ का उद्देश्य है। इसका कहने का मतलब है कि हमेशा हमें अपने लाइफ में, अपने जीवन में निराशावादी नहीं बल्कि आशावादी होना चाहिए, तभी हम अपने जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। तो इस पार्ट में यही स्टोरी है। तो इसका जब मैं प्रश्न उत्तर आपको बताऊंगी तब आपको समझ में आ जाएगा, काफ़ी क्लियर हो चुका होगा कि आखिर इस पार्ट में क्या कहना चाहता है। तो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को ये बोलना चाहती हूँ कि सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, ये बेल आइकन ज़रूर दबाएं, तभी आपको मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिल सकेगा। मुझे कमेंट सेक्शन में भी लिखिए आपको कौन से चैप्टर का वीडियोस चाहिए, मैं कोशिश करूँगी अपने NB classes चैनल में लाने की। और हाँ, अगर मेरी राइटिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ अभी एक लाइक ज़रूर करना। चलिए स्टार्ट करती हूँ। ये पाठ जो है akhiri patta O.Henry द्वारा लिखा गया है। प्रश्न को, सू और झांसी की मित्रता कैसे हुई? उत्तर है, सू और झांसी दोनों ही कलाकार थी। उनकी मुलाकात एक होटल में हुई थी। दोनों की रुचियां और विचार एक जैसे थे, इसलिए वे एक दूसरे की मित्र बन गई। प्रश्न ख, झांसी के लिए बिस्तर से हिलना डुलना क्यों मुश्किल हो गया था? उत्तर है, झांसी को निमोनिया हो गया था। उसके फेफड़ों में बलगम जम जाने के कारण वह इतनी कमज़ोर हो गई कि उसके लिए बिस्तर से हिलना डुलना भी मुश्किल हो गया था। प्रश्न गौ, बहरमन की अनोखी कलाकृति कौन सी थी? उत्तर है, बहरमन ने तेज हवा और भयंकर बारिश के बावजूद पूरी रात जाग कर मेहनत से बिल्कुल असली लगने वाला अंगूर की बेल का पत्ता बनाया था। वह पत्ता इतना सुंदर था कि असली जैसा प्रतीत होता था। इसी ने झांसी के प्राणों की रक्षा की थी। यही उसकी अनोखी कलाकृति थी। आगे बढ़ते हैं। सोचिए का प्रश्न को, क्या मनुष्य को आशावादी होना चाहिए? निराशावादी तो संघर्ष करने से पहले ही हार मान लेता है। अपने विचार बताइए। उत्तर है, आशावादिता ही जीवन जीना सिखाती है। आशावादी ही जीवन की समस्याओं का सामना कर पाते हैं। निराशावादी तो मुसीबत का नाम सुनकर ही टूट जाते हैं और हार मानकर जीवन मिटा देते हैं। यह संसार निराशावादियों के लिए नहीं है। इस संसार में वही प्राणी जीवित रह सकता है जो निरंतर और अथक भाव से संघर्ष करता है। आशावादी ही इस संसार के लिए कुछ दे पाते हैं। निराशावादियों ने तो संसार को कायरता ही दी है। इसलिए हमें आशावादी और संघर्षशील होना चाहिए।
प्रश्न ख, कहानी में किस मनोवैज्ञानिक पहलू का उल्लेख किया गया है? उत्तर है, इस कहानी में यह स्पष्ट किया गया है कि यदि कोई व्यक्ति मन से स्वयं को बीमार मान लेता है, निराशा के भावों में डूब जाता है, तो उस पर दवाइयों का भी कोई असर नहीं होता है। दवाएं भी उसी व्यक्ति को स्वस्थ कर पाती हैं जिसे स्वयं पर भरोसा होता है। किसी भी व्यक्ति को शारीरिक रूप से स्वस्थ होने के लिए मानसिक रूप से स्वस्थ होना आवश्यक है। स्वस्थ तन और मन वाला व्यक्ति ही भरपूर जीवन जी पाता है। निराशा से घिरे और मनोरोगी तो स्वयं पर, समाज पर तथा समूची मानवता पर बोझ होते हैं। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क, सू और झांसी कौन थी? उत्तर है, सू और झांसी कलाकार थी और दोनों मित्र थीं। प्रश्न ख, झांसी की हालत कैसी थी? उत्तर है, झांसी निमोनिया से भयंकर रूप से पीड़ित थी, उसका मनोबल टूट चुका था। प्रश्न ग, झांसी क्या गिन रही थी और क्यों? उत्तर है, झांसी अंगूर अंगूर की बेल के पत्ते गिन रही थी, क्योंकि वह सोचती थी कि जिस दिन इस बेल का आखिरी पत्ता टूट जाएगा उसी दिन उसकी भी मृत्यु हो जाएगी। प्रश्न घ, क्या झांसी का सोचना सही था? क्यों? उत्तर है, झांसी का सोचना सही नहीं था, क्योंकि इस टूटे मनोबल के कारण उस पर दवाइयों का असर नहीं हो रहा था। वैसे भी अंगूर की बेल उसके जीवन से जुड़ी नहीं थी। संक्षेप में उत्तर लिखिए। प्रश्न क, झांसी के कमरे में जाने पर सू ने क्या देखा? उत्तर है, झांसी के कमरे जाने पर सू ने देखा कि झांसी लगातार खिड़की से बाहर देख रही थी और उल्टी गिनती गिन रही थी। आगे बढ़ने से बच्चों, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी राइटिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ अभी एक लाइक कर दीजिए, उससे मुझे भी अच्छा लगेगा और मुझे आपसे मोटिवेशंस मिलते रहेगी और मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस ला पाऊँगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न ख, झांसी को क्या वहम हो गया था? उत्तर है, झांसी को वहम हो गया था कि जब इस अंगूर की बेल का आखिरी पत्ता भी गिर जाएगा तो वह भी मर जाएगी। प्रश्न ग, बहरमन की मृत्यु कैसे हुई? उत्तर है, बारिश में भीगते हुए अंगूर की बेल का पत्ता बनाने के कारण उसे निमोनिया हो गया था और उसकी मृत्यु हो गई। विस्तार से उत्तर लिखिए। प्रश्न क, डॉक्टर ने सू से झांसी की बीमारी के विषय में क्या कहा? उत्तर है, डॉक्टर ने झांसी की बीमारी के बारे में बताया कि झांसी के बचने की कोई आशा नहीं है, वह जीवन से निराश हो चुकी है। जीवन के प्रति निराशा के कारण ही दवाई का कोई खास असर नहीं हो रहा है। झांसी के मन में यह बात बैठ गई है कि वह अब कभी ठीक नहीं होगी और उसकी मृत्यु समीप ही है। प्रश्न ख, बहरमान कौन था? वह क्या बनाना चाहता था? उत्तर है, बहरमन एक चित्रकार था। उसकी उम्र 60 वर्ष से अधिक हो गई थी। वह झांसी और सू वाले मकान में ही सबसे नीचे की मंजिल पर रहता था। वह कला के क्षेत्र में असफल हो चुका था। वह सदा ही एक अनोखी कलाकृति बनाना चाहता था। प्रश्न गौ, बेल का आखिरी पत्ता किसने बनाया था तथा इसके बारे में कैसे पता चला? उत्तर है, बेल का आखिरी पत्ता बहरमन ने बनाया था। इसका पता तब चला जब चौकीदारों ने बताया था कि बहरमन के कमरे से एक लालटेन और एक सीढ़ी मिली और एक प्लेट भी मिली जिसमें हरा और पीला रंग भी लगा था। इसके अलावा कुछ ब्रश भी मिले थे। प्रश्न घ, बीमार लोगों पर दवाई असर कब नहीं करती? उत्तर है, बीमार होने पर लोग अपने जीवन से निराश हो जाते हैं अथवा जीने की आशा ही छोड़ देते हैं। उनके मन में सदैव ही नकारात्मक विचार आते रहते हैं, तो ऐसी अवस्था में दवाई भी अपना असर नहीं करती है अथवा उसका असर जिस मात्रा में होना चाहिए नहीं हो पाता है। प्रश्न अंग, बहरमन द्वारा किए गए कार्य को आप उचित मानते हैं या अनुचित? कारण सहित उत्तर दीजिए। उत्तर इस प्रकार है, बहरमन का कार्य उच्च मानव मूल्यों से प्रेरित था। किसी का जीवन बचाने के लिए उसके द्वारा बरसात में भीगते हुए अंगूर की बेल पर पत्ते का चित्र बनाना अनोखी कला का उत्कृष्ट नमूना था। ऐसे उदाहरण विरले ही मिलते हैं। अतः कहा जा सकता है कि बहरमन द्वारा किया गया कार्य पूर्णतः उचित ही था। आशय स्पष्ट कीजिए। प्रश्न, अब मैं जान गई हूँ कि मरने की इच्छा करना बुरी बात है। उत्तर है, इस अंश का आशय यह है कि झांसी का खोया हुआ आत्मविश्वास लौट आया था। उसे यह यकीन हो गया था कि मौत का विचार निरर्थक था। वह दवाओं के सेवन और उचित देखभाल से स्वस्थ हो सकती थी और स्वस्थ हुई भी। तो बच्चों, ये था पाठ छः जिसका नाम है आखिरी पत्ता का प्रश्न उत्तर। अब मैं आपको इसी पाठ का व्याकरण बोध बताने वाली हूँ। उससे पहले आपको याद दिला दूँ कि आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और ये बेल आइकन जरूर दबाएं, तभी आपको मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिल सकेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं व्याकरण बोध की तरफ।
निम्नलिखित वाक्यों में से विशेषण शब्द छांट कर लिखिए। वॉशिंग शहर में एक छोटी सी बस्ती थी जिसमें बहुत सारे कलाकार रहते थे। उत्तर होगा छोटी सी, बहुत सारे, ये सब विशेषण शब्द है। पूरी बस्ती में लोग निमोनिया से धीरे धीरे पीड़ित होने लगे। उत्तर है पूरी और पीड़ित। झांसी बहुत मिलनसार लड़की थी। मिलनसार। उस बस्ती में कम ही लोग ऐसे थे जिन्हें निमोनिया नहीं हुआ था। उस कम। डॉक्टर ने कहा, बाजार से कुछ दवाइयाँ लेते आना। उत्तर है कुछ। सू के कानों में धीमी धीमी आवाज पड़ी। उत्तर है धीमी धीमी। निम्नलिखित शब्दों में दार प्रत्यय लगाकर विशेषण बनाइए। दुनिया, दुनियादार, ईमान, ईमानदार, हवा, हवादार, धार, धारदार, पहरा, पहरेदार, जान, जानदार, जिम्मा, जिम्मेदार, ठेका, ठेकेदार, मजा, मजेदार। नंबर तीन, निम्नलिखित वाक्यों को बहुवचन में बदलकर पुनः लिखिए। उत्तर है, बीमार होकर व्यक्ति इतने मायूस हो जाते हैं कि वे मौत के अलावा कुछ सोचते ही नहीं। उत्तर ख, वह लगातार खिड़की से बाहर देख रही थी और उल्टी गिनती गिन रही थी। उत्तर ग, तेज आंधी तूफान में भी लताओं से पत्ते चिपके रहे। घ नंबर, हमने सोचा था कि रात में ये पत्ते जरूर गिर गए होंगे। उत्तर अंगौ, शाम होने पर भी पत्ते बेल पर ज्यों का त्यों लगे हुए थे। उत्तर चौ, हम जान गए हैं कि मरने की बातें करना बुरी बात है। चार नंबर, निम्नलिखित शब्द अर्थ के साथ दिए गए हैं, इन्हें पढ़कर ऐसे वाक्य बनाइए जिससे दोनों अर्थ स्पष्ट हो जाए। आली सखी, हे आली देखो बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं। अली भंवरा, फूलों पर अली मंडरा रहे हैं। दीन दिवस, उसका दिन काटे नहीं कटता है। दीन दरिद्र, एक दीनहीन व्यक्ति दरवाजे पर खड़ा है। नारी स्त्री, नारी शक्ति को अनदेखा नहीं कर सकते। नाड़ी नब्ज, बुखार में नाड़ी तेज चलने लगती है।
बात वचन, मैं अपनी बात का पक्का हूँ। वात हवा, वात पीत कफ शारीरिक व्याधियां हैं। हंस एक पक्षी, सरोवर में हंस तैर रहे हैं। हंस हंसना, तुम्हें कभी कभी हंसना भी चाहिए। I hope बच्चों आपको ये वीडियो आपकी स्टडीज़ में ज़रूर हेल्प किया होगा। तो आप प्लीज़ इस चैनल को SBSCRIBE ज़रूर करें, मुझे भी आपसे सपोर्ट मिलेगी। और हाँ, इस चैनल को SBSCRIBE ज़रूर कीजिए और बेल आइकन दबाइए, तभी आपको मेरे आने वाले अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिल सकेगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye. देखते रहें NB classes।